हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि आप सब लोग स्वस्थ होंगे। तो दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे कि जो गुर्दे की पथरी वाले जो मरीज़ हैं या फिर जिनके घर में किसी को किडनी स्टोन है, अगर वो अल्ट्रासाउंड कराते हैं तो ज़्यादातर जो अल्ट्रासाउंड्स हैं वो नॉर्मल दिखाते हैं, लेकिन फिर भी जो मरीज़ होता है उसको दर्द उठता रहता है। तो इसके पीछे का क्या कारण है कि अल्ट्रासाउंड उनका नॉर्मल आता है लेकिन फिर भी उनके जो है किडनी स्टोन या तो किडनी में या फिर जो हमारा यूरेटर होते हैं यानी जो मूत्र नली होती है उसमें, या फिर नीचे ब्लैडर में यानी जहाँ पे पेशाब की थैली होती है या फिर उसमें रहते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं कि जो अल्ट्रासाउंड होता है उसके अंदर अगर आपके किडनी स्टोन का साइज़ यानी अगर आपके पथरी का साइज़ तीन एम एम चार एम एम के आसपास है या फिर इससे बड़ा है तो ही उसमें अल्ट्रासाउंड में पता चल पाता है। अदरवाइज़ अगर आपके किडनी का स्टोन छोटा है, एक एम एम है, डेढ़ एम एम है या फिर दो एम एम तक है, तो जो ज़्यादातर अल्ट्रासाउंड में ये नहीं दिख पाता। और कुछ इसकी जगह लोकेशन भी होती है, क्योंकि ये छोटा साइज़ होता है कंक्रीट का और वो अल्ट्रासाउंड में नहीं दिख पाता, या फिर किडनी में या फिर नीचे यूरेटर में या फिर यूरिनरी ब्लैडर के आसपास नीचे दब जाता है, तो उसकी वजह से अगर छोटा साइज होने की वजह से अल्ट्रासाउंड में जल्दी से नहीं पता चल पाता है। तो अल्ट्रासाउंड नॉर्मल आता है लेकिन फिर भी मरीज़ ये दुविधा में रहते हैं कि हमें अल्ट्रासाउंड नॉर्मल है तो हमें किडनी स्टोन नहीं होना चाहिए। नहीं दोस्तों, अगर आपका जो किडनी स्टोन का साइज़ अगर आपका छोटा है, एक एम एम या दो एम एम के आसपास का स्टोन है, तो वो अल्ट्रासाउंड में ज़्यादातर नहीं पता चलता, लेकिन फिर भी आपको उसका दर्द जो है वो महसूस होता रहता है। ऐसा क्यों होता है दोस्तों? अगर आपको किडनी स्टोन के बारे में पता करना है तो सबसे पहले तो आपको सीटी स्कैन कराना चाहिए, सीटी स्कैन के यू बी. उसमें आपका छोटे से छोटा किडनी स्टोन भी होगा, अगर एक एम एम का होगा, पॉइंट फाइव एम एम का भी होगा तो वो भी पता चल जाएगा। तो किडनी स्टोन के लिए सबसे बेटर जो टेस्ट है वो है सीटी स्कैन के यू बी. आप प्लेन स्कैन कराइए तो उसमें आपको स्टोन के बारे में पता चल जाएगा। अब ये पेन क्यों करता है दोस्तों? अगर किडनी स्टोन का साइज़ कितना ही छोटा हो या फिर कितना ही बड़ा हो, अगर वो किडनी से निकल के बाहर अगर आपके मूत्र नली में आ गया है तो वो आपको पेनफुल रहेगा ही। क्योंकि दोस्तों कॉन्क्रीट हम सब जानते हैं कि जो पत्थर होता है वो नुकीला होता है, वो जैसे ही जो पेशाब की नली होती है उसको टच करता है, उसके टच होता है तो वो नुकीला चुभता है, वो जो यूरेटर ट्यूब होती है उसमें चुभता है और वही चुभन जो है वो आपको शरीर में एक सीवियर पेन क्रिएट कर देती है, मतलब तेज़ दर्द उत्पन्न करती है, इसलिए आपको दर्द होता है। तो अगर आपको बार-बार पेट में दर्द हो रहा है, किसी एक साइड में मतलब हो रहा है और वो पीछे की तरफ पेन को रेडिएट कर रहा है, तो अगर आपका अल्ट्रासाउंड नॉर्मल आया है उसके बाद भी अगर आपको पेन हो रहा है तो दोस्तों आपको एक बार सीटी स्कैन के यू बी ज़रूर कराना चाहिए, ताकि हो सकता है कि कोई छोटा स्टोन हो वो फंसा हुआ हो, उसकी वजह से आपको दर्द हो रहा हो। और दूसरा काम साथ के साथ ये करना चाहिए कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा लिक्विड लेना चाहिए, क्योंकि अगर छोटा स्टोन है, एक या दो एम का स्टोन है, तो वो ज़्यादातर अगर आप ज़्यादा लिक्विड लेते हैं तो वो पेशाब के थ्रू, यूरिन के थ्रू बाहर निकल जाता है। तो कोशिश करिए कि आप ज़्यादा से ज़्यादा लिक्विड लें। दूसरी चीज़ ये कि हमने अपने यूट्यूब चैनल पे इसी पे हमने डाला हुआ है कि सिम्टम्स क्या रहते हैं किडनी स्टोन के, जो पथरी होती है उसके क्या सिम्टम्स होते हैं, आप उसको कैसे ट्रीट कर सकते हैं और कितने एम तक का जो किडनी स्टोन है वो आसानी से शरीर से बाहर निकल सकता है या फिर कितने एम के स्टोन के लिए हमें सर्जरी कराने की आवश्यकता होती है। तो अगर किडनी स्टोन वाले पेशेंट हैं वो ज़्यादातर अल्ट्रासाउंड पे निर्भर ना करें, उनको बेटर ऑप्शन ये है कि आप सीटी स्कैन के यू भी कराएँ और इससे ज़्यादा अगर आपको कुछ लगता है तो आप डॉक्टर की राय ज़रूर लें। इसके लिए आपको अगर यूरिन से रिलेटेड या फिर किडनी स्टोन से रिलेटेड अगर कोई भी आपको दिक्कत होती है तो आपको यूरोलॉजिस्ट से मिलना चाहिए। जो डॉक्टर इसका स्पेशलाइज्ड डॉक्टर होता है वो होता है यूरोलॉजिस्ट, तो इसके लिए आपको यूरोलॉजिस्ट से मिलना चाहिए। तो दोस्तों अगर इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब कर लें ऐसे ही और वीडियो के लिए। धन्यवाद। अगर आपकी कोई राय हो, कुछ आपका सजेशन हो तो आप कमेंट में लिख सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।